सो हेलो फ्रेंट्स इस वीडियो में city college of commerce and business administration का full form fill up process आपको बताये जाएगा ठीक है तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जिन लोगों को city college of commerce and business administration में पढ़ना है पूरा देखी और पूरा form fill up process बिना mistake का करें ठीक है चले स्टार्ट करें वीडियो सबसे प्रहला आप city college of commerce गुगल में सर्च करके website पे चल जाना ठीक यहां पर देख सकते हो online admission portal first semester लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है तो जैसे आप click करोगे तेहां पर लिखा click here to submit your application online तो यहां पर पूर क्लिक करना है तो आप कौन सा become honest में यह apply करोगी यह general में पूर्स पर करना है तो for example become honest पर हम एक वीडियो बनाते है इस वीडियो बनाते है ठीक है become honest करते है उसके बाद form खुल जाता है तो चलिए आप start करते है form सबसे पहले आपको name देना है full form full name देना है suppose Rajesh Rajesh Kumar Pandit ठीक है ऐसा है date of birth देना है calendar से select करना है तो चलिए calendar से select करते है date of birth हो गया जेंडर सेलेक्ट करना है मतलब सिप वाइस कॉलेज नहीं है ठीक है और नाशनलेटी इंडियन अगर हिंदू है तो हिंदू नहीं तो कोई और इंडिजन हो तो कोई और रिलिजन में आप टिक कर डाया category आप जेंडर हो तो जेंडर नहीं तो कोई और category में हो तो उस पर कर डाया ठीक है physically challenge हो तो yes नहीं तो not outstanding sports person हो तो yes नहीं तो no H.S. किस year में पास की हो तो 211 में तो 211 सेलेक्ट नहीं तो 211 सेलेक्ट करना है ठीक है तो कर सकते हो नहीं करो compulsory नहीं ठीक है subject combination honors का वही same है जो CUC म्यांता CBCS देता है सिप्षेटरम्स यह मिंस की एक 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 इसका देना है English करते हो तो English सेलेक्ट कर लेना father's name आपका मांगा father's name आप फुल दो जो है आपका admit card में mother's name फुल दो ठीक है annual family income दो सपोस्क्रोड दो लाग चालीजा अजा फैमली ने guardian को किसको बनाना पापा को बनाना पापा का नाम दे दो ठीक है same होना चाहिए यह नाम यह नाम same होना चाहिए अपना address जो permanent है वो permanent address आप दो ठीक है फुरा आप West Bengal का permanent resident हो तो West Bengal तो नहीं तो जिजहां तो permanent residence हो वो state दो ठीक है pin आपका address का pin क्या है वो pin देना है ठीक है country India अप प्रेजेंट और यह permanent address सेम है तो same कर देना अपने आप आजाएगा सारा चीजा nearest station कोंस है आपका ठीक है मैं यह WhatsApp नंबर हो तो ज्यादा अच्छा होगा क्योंकि college का link विंक आता है क्योंकि अभी class है जब तक corona ठीक नहीं होता है तो online ही होगा ना WhatsApp नंबर ज्यादा preferred है ठीक है आधार नंबर दे सकते हो नहीं तो compulsory नहीं हो minority हो तो yes नहीं तो no क्लिक कर दाना ठीक है लोकेशन क्या है अपको R1 है या semi-r1 या rural R1 करना ठीक है विपेल या APL हो यो लो poverty line है और वो poverty line है जिसके पास विपेल का card है तो करना नहीं तो APL ही करना है पहले के university में registered हो yes या no करना है ठीक है क्योंकि जो लोग registered जो लोग एक साल या एक सेमेस्टर पर के फिर college छोड़ देते हैं फिर एक-दो सब आप फिर college वाइंट करना चाहते हैं तब उस case में क्या होगा यहां पर आपको yes करना पड़ेगा फिर आपको उस वक फर्स सेम एक तुनंती आपका registration certificate बन जाता हूं आपको यह वाला number yes करना होगा ठीक है यह सब university name number registration देना है ठीक है इतो नो mother tongue क्या है देना है तो तो इंदी इंग्लेश जो भी है पेंगॉली है तो तो कोई गंपर सरी नहीं है इसलिए नहीं भी दे सकते हैं आप यह क्या बोलता है non formal education system से पास हुआ है या नहीं है तो नहीं है ठीक है result of qualifying exam 10 plus 2 का name of the examination क्या है higher second examination लिखते है higher examination ठीक है रोल नमर लिखना है without any separation मतलब कोभी gap मत देना रोल नमर पुरा एकसा ठीक है year pass हुए कौन सा year में exam दियो हुए इंस्ट्यूशन है कौन सा school से आफ 12 दियो suppose to go next time high school ठीक है कौन सा board था westpengal board था या भी कोई और board था अधर है तो अधर करके आफ नम रितना है तो इस अधर बोर common है ठीक है इसका स्टाट करते है English आफका अधर कंपरसर ही इसकी बाद दूसरा लैंग्वेज आपको लेना है Hindi तो Hindi करते है नहीं तो Bengal है तो Bengal है तो Bengal ही लिख सकते है ठीक है तो Hindi कर सकते है इसकी बाद हर्ट सबजेक्ट आप become current accountancy दो पहले फोर्ट दे सकते हो आप business studies दे सकते हो फिफ्ट पॉस्टिंग taxation दे सकते हैं और six आप या फिर जो आपका subject है वही आपको देना है ठीक है हम तो एक बस example दे रहे हैं इकनॉम जोग्राफिय नहीं इकनॉमस है ठीक है theory तो 100 значит practical practical gef यहां पगे ठीक हो प epic जो नहीं अगर ऐसा करना थे जी कर सकते हो 80 कर सकते हो 80 20 कर सकते हो तो 4 यहां प्रण केल मार्क्सजित में है फिरल शुरत जैसा मार्कष्ट में यहां कर जाए जो उब मांगे खिक माक्षित में अगर 80 20 करके mir जिएए drama- 60 में तो इंहां अगर में मांक्स दिया वा है कि तो फंट्र करके प्रक्टिकल में जिर्णी देना दें जिर्ट क मांक्स पर लिखने के आपorden प्रसित अधा हमनलों 100 में सबमें मांक्स पर देता है वैसे भी कर सकते हैं तो इसके बाद कैलके कंसे क्लिक करेंगे तो best 4 में मेरा इतना percentage आरहा है किया subject concern इतना ठीक है यह होगा है उसके बाद यहां पर click करके submit कर देना ठीक है submit कर देना उसके आथ photo मांग रहा है photo हम कभी normal छाफ कोई भी एक दे देते है photo अबला process पर जाप आए ठीक है signature दे देते हैं कोई भी एक ठीक है 10 plus 2 का mark sheet आपको देना या ठीक है और यहां पर age group देना है बॉर certificate या पर 10 का admin card दे सकते हो ठीक है इसके अप्लोड document पर क्लिक पर देना है ठीक है इसको फॉर्दर करके इसको कर लेते हैं इसको कर लेते हैं इसको कर लिए इसके बाद फिट से अगर हम यहां पर वापस जाए तो यहां पर प्रिंक अप्रिकेशन फॉर्म समय आगा अप्रिकेशन फॉर्म में जाना अपना अप्लिकेशन नॉमबर देना तहिक है अपना बते ओंत कर देना ओंत तो वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना तो थैंक यू सो मच आपको यह और इंफॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट में बताना देफनेटी में रिप्लाई करूँगा थोड़ा सा लेट होगा आज तो एक दो दिन में बट रिप्लाई करूँगा ठीक झाल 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 झाल